भारत और sri lanka के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज खेली जा रही है। सीरीज का पहला मैच 5 जनवरी को गुवाहाटी बरसापारा क्रिकेट स्टेडियम में बारिश की वजह से रद्द हो गया था, जबकि दूसरा मैच Indore के होलकर स्टेडियम में खेला गया, जिसमें भारत ने sri lanka को सात विकेट से हराकर सीरीज पर एक शून्य की बढ़त बना ली है। अब सीरीज का अंतिम मैच पुणे में खेला जाएगा। Indore में हुए मैच में बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले कप्तान virat kohli ने नाबाद तीस रन बनाए। इसी के साथ 2020 में पहला मैच खेलते ही एक और विश्व रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। साल 2019 की बात करें तो टी ट्वेंटी क्रिकेट में virat kohli और rohit sharma के बीच दिलचस्प रेस देखने को मिली। पहले इस फॉर्मेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ियों में rohit sharma पहले नंबर पर थे, लेकिन virat kohli ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए रोहित की बराबरी कर ली। साल के अंत में दोनों खिलाड़ी दो हज़ार छह सौ तैंतीस रन के साथ संयुक्त रूप से पहले नंबर पर थे। ऐसे में विराट को रोहित से आगे निकलने के लिए मात्र एक रन की जरूरत थी। इस सीरीज में rohit sharma को आराम दिया गया है। ऐसे में विराट ने 30 रन की पारी खेलकर रोहित से आगे निकल गए हैं। virat kohli ने 77 मैचों में दो हज़ार छह सौ तिरसठ रन बनाए हैं। उन्होंने तिरपन दशमलव छब्बीस की औसत से एक सौ अड़तीस दशमलव चालीस की स्ट्राइक रेट से रन बनाया है। वहीं rohit sharma ने 104 मैचों में दो हज़ार छह सौ तैंतीस रन बनाए हैं। रोहित ने इस फॉर्मेट में चार शतक लगाए। virat kohli कभी भी 100 रन का आंकड़ा नहीं छू सके हैं। इधर दुनिया के अन्य क्रिकेटरों की बात करें तो न्यूजीलैंड के martin guptill 2436 रन के साथ तीसरे नंबर पर है। पाकिस्तान के शोएब मलिक दो हज़ार दो सौ तिरसठ रनों के साथ चौथे नंबर पर है। न्यूजीलैंड के ब्रेंडन मैक्कुलम 2140 रनों के साथ पांचवें और ऑस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर दो हज़ार उनासी रनों के साथ छठे नंबर पर है। इंग्लैंड के इयोन मोर्गन 2002 रन के साथ सातवें नंबर पर है। अफगानिस्तान के मोहम्मद शहजाद 1936 रनों के साथ आठवें नंबर पर, वहीं दक्षिण अफ्रीका के जेपी डुमिनी 1934 अंकों के साथ नौवें नंबर पर और आयरलैंड के पॉल स्टर्लिंग एक हज़ार नौ सौ उनतीस रनों के साथ दसवें नंबर पर हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.